Lumpsum investment यानी कि एक बड़े अमाउंट से की जाने वाली इन्वेस्टमेंट। हो सकता है कि आपके पास कुछ इकट्ठा पैसा रखा हुआ हो जिसको आप फाइनली Mutual Fund में या Mutual Fund में ही नहीं, आप स्टॉक्स में या किसी दूसरे ऑप्शन में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो ये जो बड़ा अमाउंट आपके पास रखा हुआ है, जो कि आपने इकट्ठा किया हुआ है, इसको बोलते हैं lumpsum investment. अब ये जो बड़ा अमाउंट होता है, ये बड़ा अमाउंट हम किसको कहते हैं, कितने पैसों को बड़ा अमाउंट या फिर एक बड़ी lumpsum investment कहा जाता है। तो lumpsum investment की सबकी अपनी अपनी परिभाषा है। हो सकता है कि आपके पास दस लाख रुपए रखे हों, हो सकता है आपके पास पाँच लाख रुपए रखे हों, हो सकता है कि आपने सोचा हो कि एक आईफोन परचेस करने के बजाय मैं एक एंड्रॉयड फ़ोन परचेस कर लेता हूँ और जो बाकी के पचास साठ हज़ार रुपये हैं उनको एज अ lumpsum में कहीं पे इन्वेस्ट कर सकता हूँ, जो कि ऑब्वियसली एक बहुत अच्छा डिसीजन है। इससे अच्छा डिसीजन और कुछ हो ही नहीं सकता। तो अगर आपके पास एक lumpsum अमाउंट रखा हुआ है जिसको आप Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो क्या कोई ऐसा तरीका है, क्या कोई ऐसी प्लानिंग है जिसके थ्रू मैं चलूँ और इन पैसों को मैं इकट्ठा कहीं पे इन्वेस्ट कर सकूँ जहाँ पर मेरा रिस्क कम से कम हो, यानी कि मुझे जो रिटर्न्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल सकें। क्या कोई ऐसा इक्विटी Mutual Fund है जहाँ पर मैं एक ही बारी में सारा पैसा डाल सकता हूँ और मुझे किसी चीज़ की टेंशन ना लेनी पड़े और मुझे बस रिटर्न्स अच्छे मिल जाएँ? तो इसका एक सिंपल सा शॉर्ट आंसर है नहीं, ऐसा कोई भी इक्विटी Mutual Fund नहीं है जहाँ पर आप इकट्ठा ही सारा पैसा डाल सकते हैं और वो Mutual Fund ऑटोमेटिकली आपको अच्छे रिटर्न्स दे दे। ये जो lumpsum investment होती है ये बहुत रिस्की इन्वेस्टमेंट होती है, यानी कि एक छोटी सी गलती आपको समय से इतना पीछे पहुँचा सकती है। समय से पीछे पहुँचाने का मतलब कि जो फ़ायदा आपको अगले एक साल में होने वाला था, हो सकता है वो फ़ायदा या उतने रिटर्न्स आपको अगले तीन चार साल बाद मिले। तो फाइनली आपको करना क्या चाहिए, इस lumpsum अमाउंट को आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसी बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है रंजन, आप देख रहे हैं your Everyday Guide. वैसे तो आपने जहाँ भी सुना या पढ़ा होगा कि Mutual Fund में इन्वेस्ट करने का बेस्ट तरीका क्या है, तो आपको सब जगह से एक ही आंसर मिला होगा कि Mutual Fund में इन्वेस्ट करने का बेस्ट तरीका होता है एसआईपी के थ्रू, यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू। इसमें रिस्क कम होता है, लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलता है, रेगुलर सेविंग्स आपकी हो जाती हैं और जो कंपाउंडिंग इंटरेस्ट होता है इसका आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, जो कि सही है, सारी बातें सही हैं, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन दूसरी बात ये आ जाती है कि अगर आपकी आंखें अभी अभी खुली हैं, आपने अभी अभी जाना है कि आपको इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर देना चाहिए, यानी कि जो पैसा आपके सेविंग्स बैंक अकाउंट में रखा हुआ है या फिर एफडी की फॉर्म में रखा हुआ है, इस पैसे को आपको काम पे लगा देना चाहिए। तो ऑब्वियसली आपके पास एक बड़ा अमाउंट या फिर lumpsum अमाउंट रखा होगा जो कि आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अगर आप एक नॉर्मल एसआईपी के अप्रोच लेके चलते हैं तो ये जो lumpsum अमाउंट है इसको इन्वेस्ट करने में आपको काफ़ी ज़्यादा समय लगने वाला है, क्योंकि जो हम एसआईपी बनवाते हैं ये एसआईपी हम अपनी मंथली इनकम के हिसाब से बनवाते हैं, यानी कि जितने मेरे मंथली एक्सपेंसेस होते हैं उन एक्सपेंसेस को निकालने के बाद जो मेरे पास पैसा बचता है मैं इस पैसे की एसआईपी बनवाता हूँ। तो मेरी जो मंथली इनकम है ये तो रेगुलर आ ही रही है, मेरी एसआईपी तो चली रही है, और ये जो lumpsum अमाउंट है मुझे इसको भी कहीं पे इन्वेस्ट करना है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये जो lumpsum अमाउंट है मैं अलग-अलग Mutual Fund में इसको डिवाइड करके मैं इकट्ठा इन्वेस्ट कर देता हूँ, तो ये भी कोई एक समझदारी वाली बात नहीं होगी, क्योंकि आप फाइनली मार्केट की करंट वैल्यू पे ही इन्वेस्ट कर रहे होंगे। अगर हम lumpsum या किसी भी इन्वेस्टमेंट की इन जनरल बात करते हैं तो ये जो पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं, मान लीजिए आज आपने पैसा इन्वेस्ट किया, दो तीन दिन बाद या दस दिन बाद अचानक से मार्केट डाउन हो जाती है, तो आपके जो रिटर्न्स होते हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाते हैं, यानी कि नेगेटिव फॉर्म में चले जाते हैं।
और वहीं अगर मार्केट ऊपर जाती है तो जो आपके रिटर्न्स हैं ये पॉजिटिव हो जाते हैं, आपको यहाँ पे प्रॉफिट होता है। तो एक बहुत साधारण सी बात है, इसमें कुछ नई चीज़ नहीं है। तो मान लीजिए कि आज अगर मेरे पास एक लाख रुपए रखे हुए हैं, ये एक लाख रुपए मैं आज ही Mutual Fund में इन्वेस्ट कर देता हूँ, तो दो दिन बाद, तीन दिन बाद या दस दिन बाद अगर मार्केट लगातार डाउन होती है तो मेरे जो ये एक लाख रुपए हैं, हो सकता है कि इनकी वैल्यू एक लाख रुपए से घट के अस्सी हज़ार रुपये हो जाए, हो सकता है पिचासी हज़ार रुपये हो जाए। तो मार्केट जितने डाउन जाती जाएगी, मेरा जो ये lumpsum अमाउंट है इसकी वैल्यू उतनी ही डाउन होती चली जाएगी, क्योंकि जो Mutual Fund इन्वेस्टमेंट होते हैं ये डायरेक्टली स्टॉक मार्केट से लिंक्ड होते हैं। मार्केट जितनी डाउन जाएगी Mutual Fund का पोर्टफोलियो भी आपका उतना ही डाउन जाएगा। यानी कि ये एक लाख रुपये मुझे एक ऐसे समय में इन्वेस्ट करने चाहिए जब मार्केट ऑलरेडी काफ़ी डाउन पर है। अब ये मुझे कैसे पता चलेगा कि मार्केट डाउन है या और भी ज़्यादा डाउन होने वाली है या अप होने वाली है? तो यहीं पर ही lumpsum investment के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है कि मार्केट को सही से टाइम कर पाना बहुत मुश्किल काम होता है। आपके लिए ये पता लगाना बहुत डिफिकल्ट काम है कि मार्केट इस वक्त डाउन है या और भी ज़्यादा डाउन जाने वाली है, आपको किस समय पर एक्चुअली में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। हो सकता है कि जो प्रोफेशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, जो कि बहुत लंबे समय से मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते आए हैं, मार्केट को जानते आए हैं, वो लोग ये एस्टिमेट कर पाते हों कि मार्केट इस वक्त डाउन है या अप है। लेकिन अगर आप एक प्रोफेशनल इन्वेस्टर नहीं हैं तो थंब रूल यही कहता है कि आपको कभी भी lump sum amount equity mutual fund में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, इक्विटी Mutual Fund से आपको बचना चाहिए, क्योंकि गलत समय पर अगर आपने ये इन्वेस्टमेंट कर दी और उसके बाद मार्केट गिर गई तो आपको अपने इन्वेस्टमेंट्स के रिटर्न को वापस लाने में बहुत ज़्यादा समय लग सकता है, इसके रिकवरी में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसका सोल्यूशन क्या है, ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, इस lumpsum अमाउंट को फाइनली आपको कैसे डिप्लॉय करना चाहिए? तो सबसे पहला काम जो आपको करना चाहिए वो ये कि invest all your amount in a more stable and safer option. तो ये जितना भी lumpsum अमाउंट आपके पास रखा हुआ है, ये आपका सेविंग्स बैंक अकाउंट में रखा रहे या एफडी में रखा रहे, उससे बेटर ये है कि आपको इसे एक मोर स्टेबल ऑप्शन में इन्वेस्ट कर देना चाहिए, क्योंकि सेविंग्स बैंक अकाउंट से आपको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं मिलने वाला, एफडी से आपको वही पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिलने वाला है, प्लस एफडी अगर आप ब्रेक करते हैं तो वहाँ पर आपको अलग से पेनल्टी भी पे करनी पड़ती है। तो आपके पास एक बेटर ऑप्शन यही है कि आप इसको कहीं पर इन्वेस्ट करके रखें। तो ये कौन सी जगह है जहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं? तो इससे पहले कि आप इस पैसे को कहीं पर भी इन्वेस्ट करें, आपको क्या करना है कि आपको इन पैसों को दो हिस्सों में डिवाइड करना है, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो एग्जाम्पल के तौर पर मान के चलते हैं कि आपके पास आज दो लाख चालीस हज़ार रुपये रखे हुए हैं। मैं दो लाख चालीस हज़ार रुपये के एग्जाम्पल इसलिए लेके चल रहा हूँ क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ी सी ईजी हो जाएगी। तो मान लीजिए अगर आपके पास दो लाख चालीस हज़ार रुपये रखे हुए हैं तो आपको इनको दो पार्ट में डिवाइड करना है, एक लाख बीस हज़ार रुपये का अमाउंट एक और एक लाख बीस हज़ार रुपये का अमाउंट एक। अब इन दोनों पैसों को आपको कैसे इन्वेस्ट करना है, जो आपके पास पहले एक लाख बीस हज़ार रुपये हैं इनको आपको इन्वेस्ट करना है लिक्विड फंड के अंदर। ये लिक्विड फंड कोई भी हो सकता है, आप चाहे एसबीआई का परचेस कर लीजिए, आईसीआईसीआई बैंक का ले लीजिए, सारे ही liquid funds almost around same ही रिटर्न्स देते हैं। सेम आपको वही पाँच परसेंट या छः परसेंट के रिटर्न्स मिलते रहेंगे। मार्केट चाहे कितनी भी ऊपर जाए, मार्केट चाहे कितनी भी नीचे जाए, आपके लिक्विड फंड्स की परफॉर्मेंस ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं जाती है, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करते, आपको एक स्टेबल रिटर्न्स मिलते रहते हैं। तो जब तक आपका पैसा सही जगह पर एक सही इक्विटी Mutual Fund में नहीं पहुंच जाता है, तब तक आप इस पैसे को पार्क कर सकते हैं एक लिक्विड फंड के अंदर। और लिक्विड फंड की खास बात यह होती है कि लिक्विड फंड का एक तो एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम होता है दूसरी चीज़, अगर आप सात दिन या सात दिन के बाद लिक्विड फंड में से कुछ भी पैसा निकालते हैं तो आपको इस पर कोई भी पेनल्टी या कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज पे ही नहीं करना होता, इसका कोई भी एग्जिट लोड नहीं होता। अभी लिक्विड फंड क्या होते हैं, इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो कभी आगे चल के बनाऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप ये मान के चलिए कि लिक्विड फंड एक ऐसी जगह है जहां पर आप अपना एक्स्ट्रा पैसा पार्क करके रख सकते हैं जब तक वो पैसा एक सही जगह पर एक सही इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के अंदर नहीं पहुंच जाता। लेकिन क्योंकि यहाँ पर रिटर्न्स काफ़ी कम होते हैं, इसलिए आप इस पैसे को बहुत ज़्यादा समय के लिए नहीं रख सकते। आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की तरह एक लिक्विड Mutual Fund को नहीं चूज कर सकते। इसीलिए मैंने यहाँ पर दो पार्ट लिए हैं। पहला पार्ट एक लाख बीस हज़ार रुपये का, जिसको आपने लिक्विड Mutual Fund में डाल दिया है। अब बात आ जाती है दूसरे फिफ्टी परसेंट पार्ट की, यानी कि जो दूसरे एक लाख बीस हज़ार रुपये आपने साइड में रखे हुए हैं, इनका क्या करना है। वैसे तो ये कंप्लीट दो लाख चालीस हज़ार रुपये का जो अमाउंट था, इस पूरे अमाउंट को ही आप लिक्विड Mutual Fund में डाल सकते थे, जहां पर आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। मानता हूं कि रिटर्न ज़्यादा अच्छे नहीं मिलेंगे, लेकिन एटलीस्ट आपका पैसा नेगेटिव में नहीं जाएगा। तो ये जो दूसरा फिफ्टी परसेंट का पार्ट है, यानी कि एक लाख बीस हज़ार रुपये का पार्ट है जिसको हमने साइड में रखा था, इस पैसे को आपको इन्वेस्ट करना है एक स्मॉल केस में। अब ये कौन सा स्मॉल केस है? ये स्मॉल केस है all weather investing small case. अब ये जो all weather investing small case है, ये क्या चीज़ है? तो जैसे कि आप मेरी स्क्रीन में देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे खोला हुआ है स्मॉल केस डॉट कॉम और मैंने यहाँ पे सर्च किया है ऑल वेदर इन्वेस्टिंग। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं ये चीज़ पहले क्लियर कर देता हूँ कि ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है कि मैं यहाँ पर Zerodha या स्मॉल केस का कोई प्रमोशन कर रहा हूँ, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा इंस्ट्रूमेंट है जहां पर आप अपना lumpsum अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसलिए मैं इस वीडियो में आज आपको इसके बारे में बता रहा हूं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ऑल वेदर इन्वेस्टिंग जो स्मॉल केस है, ये है one investment for all market condition, works for everyone. तो अगर आप स्मॉल केस के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो स्मॉल केस है ये कोई Mutual Fund नहीं है, ये एक इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है, ये एक पोर्टफोलियो ऑफ स्टॉक्स या पोर्टफोलियो ऑफ डिफरेंट आइटम्स हैं जिससे इसकी परफॉर्मेंस डिसाइड होती है। तो बाकी की डिटेल्स हम आगे चल के देख लेंगे, लेकिन इससे पहले अगर हम इसकी पास्ट परफॉर्मेंस पे एक नजर मार लें तो जब से स्मॉल केस स्टार्ट हुआ है, ये स्मॉल केस स्टार्ट हुआ था 29 जून 2007 में, और तब से लेके आज तक इसकी जो परफॉर्मेंस है, ये जो ब्लू लाइन आप देख सकते हैं, ब्लू ग्राफ जो आप देख सकते हैं, इसकी परफॉर्मेंस कुछ इस तरीके से रही है। वहीं अगर हम इक्विटी लार्ज कैप की बात करते हैं तो इक्विटी लार्ज कैप में आप देख सकते हैं कितने फ्लक्चुएशन हुए हैं, कितने बार ये ऊपर नीचे हुआ है। लेकिन ये जो ऑल वेदर इन्वेस्टिंग है इसने एक स्टेबल रिटर्न दिया है, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट ये नहीं हुआ है। और फाइनली अगर हम देखेंगे आज के समय में भी जो ऑल वेदर इन्वेस्टिंग है इसने इक्विटी लार्ज कैप से ज़्यादा ही रिटर्न्स दिए हैं। तो अगर हम ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, अगर हम पिछले इसके पाँच साल के रिटर्न्स देख लेते हैं तो पिछले पाँच साल में इसने जो रिटर्न्स दिए हैं ये कुछ इस तरीके से दिए हैं। तो पिछले पाँच साल में अगर आप देखेंगे तो इसने बहुत ही स्टेबल तरीके से इसने ग्रो किया है। इक्विटी Mutual Fund पहले ऊपर था, उसके बाद बहुत ज़्यादा डाउन हुआ, फिर ऊपर हुआ। तो आप यहाँ पर इसका ग्राफ देख सकते हैं कि जो इसका ग्राफ है वो कितना स्टेबल है, बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन इसके ग्राफ के अंदर नहीं है। अगर आप इक्विटी लार्ज कैप में देखेंगे तो कोरोना के टाइम पे ये बहुत ज़्यादा गिर के यहाँ तक पहुँच गया था, लेकिन जो ऑल वेदर इन्वेस्टिंग है इसने उस टाइम भी काफ़ी स्टेबल से रिटर्न्स दिए थे। यानी कि हमें समझने की कोशिश ये करनी है कि अगर आप एक lump sum amount all weather investing में डाल देते हैं तो क्या यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है या फिर आपकी जो ग्रोथ है वो स्टेबल ग्रोथ होती रहेगी, जो कि मेरे ख्याल से आप इस ग्राफ से काफ़ी ज़्यादा इंटरप्रेट कर सकते हैं। अगर मैं इस ग्राफ को पिछले पाँच साल की जगह पिछले वन मंथ पर ले आता हूँ तो वन मंथ पर भी आप देखेंगे कि इक्विटी लार्ज कैप जो था वो इस जगह पर था और वो गिर के कितना नीचे पहुँच गया है।
यानी कि अगर आपने एक महीना पहले एक lumpsum investment की होती एक लाख बीस हज़ार रुपये की इक्विटी लार्ज कैप के अंदर, तो जो इन्वेस्टमेंट आपने की थी हंड्रेड रुपीज़ की, वो इन्वेस्टमेंट आज आपकी हो जाती है नाइन्टी सिक्स रुपीज़ की। लेकिन अगर वही इन्वेस्टमेंट आप करते हैं ऑल वेदर इन्वेस्टिंग के अंदर, क्योंकि मार्केट इस वक्त बहुत ज़्यादा डाउन है जिस टाइम पे ये वीडियो बन रही है, तो ये जो हंड्रेड रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट आप करते हैं एक महीना पहले, ये इन्वेस्टमेंट आपकी ज़्यादा से ज़्यादा गिर के पॉइंट फाइव परसेंट गिरती, तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट की आज वैल्यू होती, ये वैल्यू हो जाती ninety nine point five zero, जो कि एक बहुत बड़ा डिक्लाइन नहीं है अगर हम कंपेयर करेंगे इक्विटी लार्ज कैप के साथ। तो जहाँ पर नाइन्टी सिक्स रुपीज़ की आपकी वैल्यू रह जाती, यहाँ पर आपकी वैल्यू आ जाती है ninety nine point five rupees की, वो भी तब जब मार्केट बहुत ज़्यादा गिरी है। अब आप कहेंगे कि भैया नुकसान तो मैं यहाँ पर भी हुआ है, सौ रुपये की जो मेरी इन्वेस्टमेंट थी वो निन्यानवे पॉइंट पाँच रुपये की रह गई है, इससे बेटर तो मैं लिक्विड फंड में डाल देता तो वहाँ पर मुझे तीन चार या पाँच परसेंट के रिटर्न्स मिल जाते। आप सही हैं, इसमें आप गलत नहीं हैं, लेकिन कहानी थोड़ी सी अभी बाकी है। तो अगर हम इसके अंदर थोड़ा सा और जाके देख लेते हैं कि ये जो ऑल वेदर इन्वेस्टिंग चीज़ है ये फाइनली क्या है, इसके अंदर आप किस चीज़ में इन्वेस्ट करने वाले हैं। तो अगर हम इसके E T Fs and weights के अंदर जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये एक्चुअली तीन डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड है। गोल्ड में 43.21% है, इक्विटी में 37.60% है और डेट के अंदर 19.20% है। यानी कि आपका जो पैसा इन्वेस्ट हो रहा है ऑल वेदर इन्वेस्टिंग के अंदर, ये सिर्फ और सिर्फ इक्विटी में इन्वेस्ट नहीं हो रहा है, ये सिर्फ डेट में इन्वेस्ट नहीं हो रहा है, या फिर ये सिर्फ गोल्ड में इन्वेस्ट नहीं हो रहा है। तीनों का अपना अपना एक प्रपोर्शन है जो कि बहुत स्ट्रेटेजिकली चूज किया हुआ है, जिससे कि आपको एक रेगुलर स्टेबल ग्रोथ मिलती रहे, आपको नुकसान ना हो। तो कंपैरेटिवली जहां पर लिक्विड फंड्स आपको देते हैं तीन चार या पाँच परसेंट के रिटर्न्स, ऑल वेदर इन्वेस्टिंग के अंदर आपको दस से बारह परसेंट के रिटर्न्स भी आसानी से मिल सकते हैं। अगर आप और थोड़ा सा डिटेल में जानना चाहते हैं तो गोल्ड के अंदर जो इन्वेस्टमेंट आपकी हो रही है वो हो रही है निपॉन इंडिया गोल्ड बीज ईटीएफ फंड के अंदर, जो कि 43.20% है। एक मेजर प्रोपोर्शन जो है वो गोल्ड के अंदर इन्वेस्टेड है, जिससे कि जो आपके जो रिटर्न्स हैं वो स्टेबल रिटर्न्स आपको मिलते रहें। अगली इन्वेस्टमेंट जो इक्विटी के अंदर होती है जो कि 37.60% की है, उसमें ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, निपॉन इंडिया जूनियर बीस ईटीएफ और निपॉन इंडिया निफ्टी फिफ्टी बीस ईटीएफ, जिनका 19 और 17% रिस्पेक्टिवली जो है वो प्रोपोर्शन डिवाइडेड है। और फाइनली आ जाता है डेट। डेट के अंदर निपॉन इंडिया लिक्विड बीस ईटीएफ है जो कि 19.19% का है। तो यही वो रीज़न है कि जहाँ पर लिक्विड फंड पाँच परसेंट या छः परसेंट के रिटर्न्स दे रहे हैं, वहीं पर ही ऑल वेदर इन्वेस्टिंग बारह परसेंट या बारह परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स दे रहा है। और ये रिटर्न्स भी स्टेबल रिटर्न्स हैं, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करते हैं। आपका जो रिस्क है यहाँ पर बहुत कम हो जाता है और जो आपको रिटर्न्स मिलने वाले हैं ये रिटर्न्स आपके बढ़ जाते हैं। तो आप अपना lumpsum अमाउंट सारा ही लिक्विड फंड में डालते या आप अपना lumpsum अमाउंट सारा ही ऑल वेदर इन्वेस्टिंग में डालते, उससे बेटर ये है कि हमने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट। लिक्विड फंड के अंदर आपको कोई भी नुकसान नहीं होता, यहाँ पर आपके रिटर्न स्टेबल रहते हैं, पाँच छः परसेंट के रिटर्न्स आपको मिलते रहेंगे। वहीं दूसरी तरफ अगर हम ऑल वेदर इन्वेस्टिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपकी स्टेबिलिटी मेंटेन रहती है, ये मार्केट के साथ बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करता। यहाँ पर आपको रिटर्न्स आठ परसेंट, दस परसेंट या बारह परसेंट तक के आसानी से मिल सकते हैं। तो अभी के लिए ये तो हो गई वो बात कि आपको अपना lumpsum अमाउंट पार्क कैसे करना है, इसको कहाँ पर आपको रखना है कि आपको कोई भी नुकसान ना हो, आपको फायदा ज़्यादा हो। अब दूसरा पॉइंट आ जाता है moving your liquid mutual funds to equity mutual funds. तो सबसे पहला काम हमने क्या किया था कि ये जो lumpsum अमाउंट हमारे पास रखा हुआ था, इस lumpsum अमाउंट को उठा के हमने एक ऐसी जगह पर पार्क कर दिया था जहाँ पर मुझे कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए, और साथ ही साथ जो ये एफ डी है या फिर सेविंग्स बैंक अकाउंट है, मुझे एटलीस्ट इनसे ज़्यादा रिटर्न्स मिलने चाहिए। तो अब हमें क्या करना है कि ये जो लिक्विड Mutual Fund में पैसा रखा हुआ है, इस पैसे को हमें धीमे धीमे मूव करना है इक्विटी Mutual Funds के अंदर, क्योंकि अगेन मैं ये सारा पैसा उठा के एक साथ इक्विटी Mutual Fund के अंदर नहीं डाल सकता, क्योंकि अगेन फिर से वही lumpsum investment वाली बात आ जाएगी। तो हमें क्या करना है कि इसको धीमे धीमे यहाँ से मूव करना है इक्विटी Mutual Funds के अंदर। तो अब हमें सबसे पहले क्या करना है कि ये जो लिक्विड Mutual Fund में पैसा रखा हुआ है, हमारा जो एग्जाम्पल था कि हमने फिफ्टी परसेंट अमाउंट एक लाख बीस हज़ार रुपये लिक्विड Mutual Fund में डाले हुए थे। अब आपको क्या करना है कि इनको अगेन आपको सिक्स इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, यानी कि बीस बीस हज़ार रुपये के इंस्टॉलमेंट में आपको ये डिवाइड करना है। सिक्स पार्ट्स में हम इसको इसलिए डिवाइड कर रहे हैं क्योंकि मैं विद इन सिक्स मंथ ये सारा पैसा लिक्विड Mutual Fund से उठा के इक्विटी Mutual Fund में मूव कर देना चाहता हूँ। सिक्स मंथ्स इनफ होते हैं कि मार्केट कुछ ना कुछ फ्लक्चुएट मारती है, ऊपर नीचे जाती है, और आप विद इन सिक्स मंथ अपने सारे पैसे को लिक्विड Mutual Fund से उठा के इक्विटी Mutual Fund में मूव कर सकते हैं अपना रिस्क मिनिमम करके। तो ये आपको कैसे करना है, आपको सबसे पहले जो बीस हज़ार रुपये का अमाउंट है इसको आज ही जो भी आपने Mutual Fund चूज़ किया है उस Mutual Fund के अंदर आपको इसको उठा के इन्वेस्ट कर देना है बिना कुछ सोचे समझे। मार्केट चाहे ऊपर हो मार्केट चाहे नीचे हो, आपको ज़्यादा कुछ नहीं सोचना है। सिंपली जो आपकी बीस हज़ार रुपये की सबसे पहले इंस्टॉलमेंट है इसको उठा के आपको इक्विटी Mutual Fund के अंदर इन्वेस्ट कर देना है। अगर आप Mutual Fund में नए हैं और आपको Mutual Fund के बारे में नहीं पता कि एक अच्छा Mutual Fund कैसे चूज़ करते हैं, तो मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, आप इस वीडियो को जाके चेक कर सकते हैं। ये वीडियो आपकी ज़रूर हेल्प कर देगी। तो जैसे मैंने कहा, हमने सबसे पहले इंस्टॉलमेंट बीस हज़ार रुपये की उठा के डाल दी इक्विटी Mutual Fund के अंदर। अब आपको क्या करना है, आपको एटलीस्ट एक महीने का वेट करना है। एक महीने में मार्केट हो सकता है फिर से कुछ ना कुछ फ्लक्चुएट करे, हो सकता है ऊपर जाए, हो सकता है नीचे जाए। तो एग्जैक्टली एक महीने बाद आपको फिर से बीस हज़ार रुपये की सेकंड इंस्टॉलमेंट उठा के इक्विटी Mutual Fund में इन्वेस्ट कर देनी है और ये काम आपको अगले छः महीने तक लगातार करते रहना है। ऐसा करने से क्या होगा कि आपने जितना भी पैसा यहाँ से यहाँ मूव किया है, इक्विटी Mutual Fund के अंदर मूव किया है, ये पैसा आपका धीमे धीमे मार्केट के हिसाब से एवरेज होकर यहाँ पर इन्वेस्ट होता रहता है। अब ये एवरेजिंग क्या होती है, मान लीजिए आपने जो Mutual Fund चूज़ किया है, हम एग्जांपल लेके चलते हैं कि जो Mutual Fund आपने चूज़ किया है उस Mutual Fund की जो एनएवी आज के टाइम पे है, मान लीजिए वो एनएवी है हंड्रेड रुपीज़ की, तो आपने बीस हज़ार रुपये उठा के इस Mutual Fund में डाल दिए, यानी कि जब इस Mutual Fund की एनएवी हंड्रेड रुपीज़ थी तो आपने बीस हज़ार रुपये यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिए। तो मान लेते हैं कि जब आपने इन्वेस्टमेंट की थी तो उसके पंद्रह बीस दिन बाद मार्केट काफ़ी ज़्यादा गिर जाती है, तो क्योंकि मार्केट गिर गई है तो आपका जो Mutual Fund है, क्योंकि ये भी डायरेक्टली मार्केट से लिंक्ड होता है, तो इसकी जो एनएवी है, नेट एसेट वैल्यू है, ये भी हंड्रेड रुपीज़ से गिर के नाइन्टी टू रुपीज़ की हो जाती है। तो अब आप क्या करते हैं, सेकंड इंस्टॉलमेंट उठा के इसी Mutual Fund में डाल देते हैं। जब इसका एनएवी नाइन्टी टू था तो आपके इन्वेस्टमेंट का जो एवरेज अब हो जाता है वो हो जाता है, पहले आपने हंड्रेड में बाई किया था, अब आपने नाइन्टी टू पे बाई किया, तो अब आपका एवरेज हो जाता है नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का। तो तीसरे महीने अगेन जब मार्केट थोड़ी सी रिकवर करती है, मार्केट ऊपर की तरफ आती है, मान लीजिए अब इस Mutual Fund का जो एनएवी है ये एनएवी हो गया है नाइन्टी सेवन रुपीज़ का, तो यहाँ पर आपको प्रॉफिट हो जाता है क्योंकि आपने इसकी एवरेजिंग पहले ही कर ली थी नाइन्टी सिक्स रुपीज़ पे, आज मार्केट नाइन्टी सेवन पे है, तो यहाँ पर आपको प्रॉफिट मिलता है। तो अगर आप इस तरीके से इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं तो इस चीज़ को एवरेजिंग बोला जाता है। ये एवरेजिंग आप कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप डायरेक्टली स्टॉक्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप बिटकॉइंस में या क्रिप्टो में इन्वेस्ट करते हैं तो आप क्रिप्टो में भी ये एवरेजिंग फॉलो कर सकते हैं। अपनी इन्वेस्टमेंट को एवरेज कर देने से जो आपके लॉसेज हैं, जो आपका रिस्क है, ये काफ़ी कम हो जाता है। और सेम यही चीज़ फॉलो होती है जब आप एसआईपी करते हैं, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान लेते हैं, तो क्योंकि आप हर मंथ Mutual Fund में इन्वेस्ट करते रहते हैं, हर मंथ आप कुछ ना कुछ यूनिट्स बाय करते रहते हैं, तो मार्केट ऊपर होती है आप तब भी बाय कर रहे होते हैं, मार्केट नीचे होती है आप तब भी बाय कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो एवरेजिंग है वो लगातार हर महीने फॉलो होती रहती है।
इसीलिए एसआईपी को बेस्ट तरीका बोला जाता है Mutual Fund में इन्वेस्ट करने का। तो हमने भी एक्जैक्टली यही किया है, लिक्विड Mutual Fund में जो पैसा रखा हुआ था इस पैसे को उठा के हमने within six months equity mutual fund में मूव कर दिया है एवरेजिंग के हिसाब से। तो जो हमारा आधा अमाउंट था, यानी कि एक लाख बीस हज़ार रुपये का अमाउंट था जो लिक्विड Mutual Fund में रखा हुआ था, ये तो पहुंच गया है इक्विटी Mutual Fund के अंदर, जहां पर हमें एक्चुअली ग्रोथ मिलने वाली है। लेकिन जो हमारा दूसरा फिफ्टी परसेंट पार्ट था जिसको हमने small case all weather investing के अंदर रखा हुआ था, इसका हमें क्या करना है। वैसे तो ऑनेस्टली अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आप इस पैसे को ऑल वेदर इन्वेस्टिंग के अंदर ही छोड़ देते हैं अगले दो साल के लिए, पाँच साल के लिए, दस साल के लिए, तो आपको यहाँ पर एक अच्छे रिटर्न्स मिलते रहते हैं, दस बारह परसेंट के रिटर्न्स आपको मिलते रहेंगे। मार्केट चाहे कितनी भी फ्लक्चुएट होती रहे, कितनी भी ऊपर नीचे होती रहे, यहाँ से आपको कांस्टेंट स्टेबल रिटर्न्स मिलते रहेंगे, दस बारह परसेंट के रिटर्न्स मिलते रहेंगे। लेकिन अगर आप फिर भी दस बारह परसेंट से खुश नहीं हैं तो आप अगेन यहाँ पर भी फिर से वही चीज़ फॉलो कर सकते हैं जो आपने लिक्विड Mutual Fund के साथ फॉलो की थी, कि धीमे धीमे आप स्मॉल केस के अंदर से अपना पैसा निकाल के इक्विटी Mutual Fund जो आपने चूज़ किए हुए हैं उनके अंदर आप लगातार इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आपकी अगेन वहाँ पे एवरेजिंग फॉलो होती रहती है और आपका धीमे धीमे पैसा जो है वो स्मॉल केस से उठ के इक्विटी Mutual Fund के अंदर पहुंच जाता है। और जैसा लिक्विड Mutual Fund के साथ था कि लिक्विड Mutual Fund से अगर आप कुछ पैसा विड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज पे नहीं करना पड़ता। सेम इसी तरीके से स्मॉल केस के अंदर है। स्मॉल केस में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ पर एक छोटी सी शायद हंड्रेड रुपीज़ की फीस लगती है, हंड्रेड रुपीज़ प्लस जीएसटी की। लेकिन जब आप विड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर आपको कोई भी पेनल्टी या कोई भी एक्स्ट्रा फीस पे नहीं करनी पड़ती। आप इस पैसे को विड्रॉ करके एज it is अपने दूसरे Mutual Fund में, इक्विटी Mutual Fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था वो तरीका जो मुझे समझ में आता है कि अगर आपके पास एक lumpsum अमाउंट है तो उस lumpsum अमाउंट को आप कैसे धीमे धीमे डिप्लॉय कर सकते हैं अपने इक्विटी Mutual Funds के अंदर बिना ज़्यादा रिस्क लिए, बिना ज़्यादा लॉसेस झेले। तो ये जो प्रोसेस है अगर आप इसको इसी तरीके से फॉलो करके चलते हैं तो यहाँ पर आपका नुकसान काफ़ी कम हो जाता है। इस प्रोसेस को आप अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। आप लिक्विड फंड में ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप जो ऑल वेदर इन्वेस्टिंग जो स्मॉल केस है इसके अंदर आप कम पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये टोटली आप पे डिपेंड करता है, बट जो ओवरऑल प्रोसेस आपको कैसे फॉलो करना है वो ओवरऑल प्रोसेस आप इस तरीके से फॉलो कर सकते हैं। तो अब आ जाते हैं इस वीडियो के फाइनल थॉट्स के ऊपर। तो अगर आपके पास कुछ ऐसा lumpsum अमाउंट रखा हुआ है जिसको आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कभी भी इस lumpsum अमाउंट को एक साथ इक्विटी Mutual Fund के अंदर मत डालना, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करते वक्त एक सही स्ट्रैटेजी फॉलो करते हैं तो यहाँ पर आपको Mutual Fund में कोई भी नुकसान नहीं होता। ऐसा नहीं है कि आपके पास दस लाख रुपए रखे हुए थे और आपने एक Mutual Fund देखा जिसने पास्ट में पच्चीस परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं, तो आप सोचेंगे मैं इन दस लाख रुपए को इसी Mutual Fund में आज ही डाल देता हूँ तो मुझे भी पच्चीस परसेंट के हिसाब से दस लाख के साढ़े बारह लाख रुपए मिल जाएंगे एक साल बाद। ये ऐसे काम नहीं करता, क्योंकि मार्केट हमेशा सेम परफॉर्मेंस नहीं देती, Mutual Fund हमेशा सेम परफॉर्मेंस नहीं देते। अगर आपने आज Mutual Fund में दस लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि एक महीने बाद ये पैसे बढ़ के ग्यारह लाख रुपए हो जाएं, या फिर छः महीने बाद ऐसा भी हो सकता है कि ये पैसे वापस गिर के आपके नौ लाख के साढ़े नौ लाख रुपए ही हो जाएं। तो अगर आप एक प्रोफेशनल इन्वेस्टर नहीं हैं, आप मार्केट को बहुत ज़्यादा ट्रैक नहीं करते हैं, मार्केट की बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं रखते हैं, तो आपको lumpsum कभी भी एक साथ इन्वेस्ट करने से बचना चाहिए। आपको हमेशा छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट या फिर एसआईपी के थ्रू ही इक्विटी Mutual Fund के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि यही एक बेस्ट तरीका होता है अपनी इन्वेस्टमेंट्स को ओवरऑल एवरेजिंग करने का। तो दोस्तों I hope इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प जरूर मिल पाएगी अगर आप lumpsum में पैसा इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, आपको कुछ हेल्प मिल पाई है, तो आप इस वीडियो को लाइक करके मुझे बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.